नमस्कार बच्चों, मिलेनियम परिवार में आपका स्वागत है आज का सत्र शुरू करने से पहले हम एक छोटा सा खेल खेलते हैं आप अपने मित्रों के साथ में टेलीफोन में इस तरह से अभी नए की बातचीत के लिए करो कि हसी आये उसे आज का सत्र है हमारा समवाद समवाद का मतलब है बातचीत यह सब्द सम प्लस वाद से बना है इसका तत्पर है सम्यक बोली जब दो या इससे अधिक वेक्ति एक दूसर से वारताला बातचीत करते हैं उसे समवाद करते हैं इस जीवन में परते एक वेक्ति या फिर बहुत से लोग हैं जो हमेशा बातचीत और समवाद करते हैं हम बीना इसके नहीं रह सकते हमारे लिए बातचीत एक अनिवारिये प्रक्रिया है इसके साथ में हम जब भी अपनी कोई बातचीत समझाना चाते हैं या फिर अपनी भावना को हम अपने परस्तुत करना चाते हैं तब हमें समवाद की बहुत आओ सकता है हम दूसरों से भी जानकारी समवाद के माद्यम से ही प्राप्त करते हैं जैसे हम अध्यापक और छात्र का समवाद देखो, बाहर से हम कोई भी समाल लेके आते हैं, तब हमें बादचीत जरूरी है, एसे अनेक उधारन है, एक उधारन आपके सामें देखो. आपको आज का सत्र समझ में आया होगा, अभी आप अपने घर पे बैठ के बिरबल और अकवर की बादचीत के बहुत सारी पुस्तक है, आप उन्हें पढ़िए और अपने परिवार को समवाद को सुनाएं, धन्यवाद.